दोस्तों, आपके favourite YouTube channel VANS Medical Classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एम्स जोधपुर में Lab Technician के लिए वैकेंसी के लिए तो इनमें क्या Qualification रहने वाला है, फॉर्म डेट क्या रहने वाली है, Selection Process क्या रहने वाला है, सभी के बारे में अपन बात करेंगे। वीडियो तो पूरा देख रहा हूँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर अपन दो एडवर्टाइजमेंट के बारे में बात करेंगे जो कि दोस्तों एम्स जोधपुर ने निकाले हैं और दोनों के अंदर Lab Technician के लिए वैकेंसी आई है। तो सबसे पहले जो एडवर्टाइजमेंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये एडवर्टाइजमेंट पंद्रह फरवरी को जारी हुआ था और ये फाइव नंबर आप यहाँ से दे सकते हो, ठीक है। इसके अंदर अपन बात कर लेते हैं, जो वैकेंसी है वो यहाँ पर लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए रहने वाली है, Lab Technician के लिए रहने वाली है। टोटल यहाँ पर एक Post आपकी रहने वाली है। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं Qualification के बारे में। तो दोस्तों, यदि आपने जो ट्वेल्थ है वो साइंस में पास करके और आपने दो साल की डीएमएलटी कर की है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मतलब दोस्तों, आपने ट्वेल्थ साइंस में पास कर किए और आपने डीएमएलटी कर की है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। ओनली आपकी जो डीएमएलटी है दो साल की वो कंप्लीट होनी चाहिए। या फिर दोस्तों आपने वन ईयर की डीएमएलटी कर रखी है, ठीक है, वन ईयर की आपने डीएमएलटी कर रखी है और आपके पास में वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जिन साथियों ने वन ईयर की डीएमएलटी कर रखी है उनके पास में वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और जिन साथियों ने दो साल की डीएमएलटी कर रखी है उनको यहाँ पर एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। या फिर दोस्तों आपने ना तो डीएमएलटी दो साल की कर रखी है ना वन ईयर की कर रखी है, आपके पास में दो साल का वैसे ही एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मतलब दोस्तों इस Post के लिए जिन्होंने डीएमएलटी कर रखी है वो साथ ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने बीएमएलटी कर रखी है वो साथ ही भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, और जिनके पास में दो साल का एक्सपीरियंस है लैब के अंदर वो साथी भी यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो Sallery है वो दोस्तों अठारह हज़ार रुपये पर मंथ आपके यहाँ पर Sallery रहने वाली है। और ये जो Post की जो ड्यूरेशन है वो दोस्तों इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस का आपकी ये जो वैकेंसी है वो रहने वाली है, आपकी जॉब है वो रहने वाली है, ठीक है। और ये काम आपको यहाँ पर करना है, जॉब के बारे में यहाँ पर बता दिया है। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो Selection Process है वो दोस्तों इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। और जो इंटरव्यू है वह दोस्तों एक मार्च को रहने वाला है और जो रिपोर्टिंग टाइम है वह दोस्तों सुबह नौ बजे रहने वाली है, ठीक है। और जो आपका इंटरव्यू है वह दोस्तों requirement session second floor medical college building AIIMS Jodhpur में रहने वाला है। तो जो साथी इंटरेस्टेड है यहाँ पर भर्ती के लिए वो यहाँ पर अपना इंटरव्यू देने के लिए आ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब जमा करवाना है। तो दोस्तों जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपको उसी दिन जमा करवाना है जिस दिन आपका इंटरव्यू हो, मतलब एक मार्च को आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है ना वो जमा करवाना है। और जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो दोस्तों आपको नौ से दस बजे के बीच में जमा करवाना है। ये नौ से दस बजे आपका रिपोर्टिंग टाइम रहने वाला है, ठीक है।
एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको नेम ऑफ द post डाल देनी है। इसके बाद में मैंने आपको बताया था शुरू में ही एडवर्टाइजमेंट फाइल नंबर और डेट आपको यहाँ पर डालनी है, जिससे अपन दोबारा से बात कर लेते हैं ये आपको कहाँ पर मिलेंगे। तो ऊपर ही ऊपर यहाँ पर दे रखे फाइल नंबर और इधर दे रखे है डेट, ठीक है, ये आपको डाल देनी है। और Post नेम ये दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है। इसके बाद में आपको अपने पापा नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, एज डालनी है, श्रेणी के बारे में बताना है, जनरल से, ओबीसी से हो, एस टी एस टी जिससे भी हो आप यहाँ पर बता देना है। एड्रेस के बारे में बताना है, जिस एड्रेस पर आप अभी रह रहे हो उसके बारे में बताना है, ईमेल एड्रेस डालना है आपको, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने हैं, लैंडलाइन नंबर वो डाल देना, नहीं है तो छोड़ देना, ठीक है। इसके बाद में आपको अपनी Qualification के बारे में बताना है कि आपने जो दसवीं है वह कौन सी बोर्ड से पास की है, कब पास की है और कितनी परसेंटेज आपकी बनी है। इसके बाद में बारहवीं के बारे में बताना, बारहवीं कौन सी बोर्ड से पास की है, कितनी परसेंटेज आपकी बनी है और कौन सी ईयर में आपने पास की है उसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद में आपको जो डीएमएलटी है वह कौन सी यूनिवर्सिटी से पास की है, कब पास की है और कितनी परसेंटेज आपकी बनी है। ऐसे ही आपको बीएमएलटी के बारे में बता देना यदि बीएमएलटी आपने कर रखी है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यदि आपके पास में एक्सपीरियंस हो तो एक्सपीरियंस के बारे में आपको यहाँ पर बता देना है, जो भी डिटेल्स आपसे मांगी है। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपने साइन कर देने हैं और जो डॉक्यूमेंट्स है वो इस फॉर्म के साथ में आपको अटैच करने हैं, उनकी फ़ोटोकॉपी, ठीक है। इसके अंदर अपन बात करें दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी है, बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी, साथ में डीएमएलटी और ये आपने बीएमएलटी कर रखी है उसकी मार्कशीट फोटोकॉपी, यदि आपके पास में एक्सपीरियंस है तो उसकी फोटोकॉपी, जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी साथ में आपको अटैच कर देनी, इन पर आपको अपने साइन कर देने हैं और फॉर्म के साथ में अटैच करके जो रिपोर्टिंग टाइम है नौ से दस बजे रहने वाला है एक मार्च को, तो सबसे पहले आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो जमा करवा देना है, ठीक है। और आपको कुछ पूछना हो नीचे कमेंट कर देना है। एक एडवर्टाइजमेंट है और है जो एम जोधपुर में निकला है उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये एडवर्टाइजमेंट फाइल नंबर यहाँ पर दे रखा है, ये आप देख लेना। और ये एडवर्टाइजमेंट ये भी पंद्रह फरवरी को जारी हुआ था, ठीक है। इसके अंदर अपन बात कर लेते हैं, ये दे रखा है यहाँ पर प्रोजेक्ट टेक्निकल सपोर्ट फर्स्ट, ये वैकेंसी Lab Technician के लिए रहने वाले, ठीक है। इसके अंदर अपन बात कर लेते हैं Qualification के बारे में। दोस्तों दसवीं यदि आपने पास करके और आपने डीएमएलटी कर की है तो आप यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपने दसवीं पास कर की है और आपने डीएमएलटी कर रखी है और आपके पास में दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर चार Post आपकी रहने वाली है। जो Sallery है वह दोस्तों उन्नीस हज़ार छः सौ बीस रुपये पर मंथ आपकी यहाँ पर Sallery रहने वाली है। एज लिमिट यहाँ पर अट्ठाईस ईयर दे रखी है और यह जॉब की जो ड्यूरेशन है वो दोस्तों इकतीस अगस्त तक यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है।
इसके बाद में आपको हटाया भी जा सकता है। और ये जो वैकेंसी है ना वो दोस्तों टेम्प्रेरी बेसिस पर रहने वाली है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है, ठीक है। और इसका जो Selection Process है वो इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। और जो आपका इंटरव्यू है वह दोस्तों अट्ठाईस फरवरी को रहने वाला है, ठीक है। और जो रिपोर्टिंग टाइम है वह दोस्तों सुबह नौ से दस बजे रहने वाला है। तो इस टाइम पर आपको जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है ना जमा करवाना है। जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह दोस्तों आपको उसी दिन जमा करवाना है जिस दिन आपका इंटरव्यू हो, मतलब अट्ठाईस फरवरी का आपका इंटरव्यू है तो आपको अट्ठाईस फरवरी को ही अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है ना जमा करवाना है रिपोर्टिंग टाइम के अंदर। रिपोर्टिंग टाइम नौ से दस बजे रहने वाला है। और जो आपका इंटरव्यू है वह दोस्तों requirement session second floor medical college building M Jodhpur में रहने वाला है, ठीक है। और जिस प्रकार से मैंने आपको फॉर्म भरना बताया है उसी प्रकार से इस भर्ती का भी आपको इसी प्रकार से फॉर्म भरना है, ठीक है। जो डॉक्यूमेंट्स मैंने पहले बताए थे थोड़ी देर पहले, उसी ओवर डॉक्यूमेंट आपको साथ में अटैच करने हैं, ठीक है। उसी प्रकार से ये फॉर्म भरना है आपको। फिर भी आपको कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर देना या Instagram पर आप मैसेज कर सकते हो। Instagram का जो लिंक है वह दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और ये जो भर्ती है वह दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है, टेम्परेरी बेसिस पर ये वैकेंसी रहने वाली है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है, ठीक है। और इसकी जो PDF है वह आपको Telegram channel पर मिल जाएगी। Telegram channel जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई वैकेंसी के साथ। Thank you दोस्तों।